खूबसूरत बालों की चाहत तो हम सभी की होती है। इसी तरह यदि आप अपनी चोटी को लंबा करना चाहते हैं, बालों को काला, घना और मोटा करना चाहते हैं दोस्तों, तो आज की रेमेडी आपके लिए बनी हुई है। इसी तरह से आपके बालों की लंबाई दुगनी तेज़ी से बढ़ना स्टार्ट होगी। बालों में कालापन और बालों में घनापन आएगा। बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होंगे, प्री मैच्योर ग्रे हेयर की समस्या बिल्कुल समाप्त होगी, क्योंकि हम यहाँ अपने बालों की जड़ों को इतना अच्छा पोषण दे रहे हैं, इतना अच्छा नरिशमेंट दे रहे हैं, जिससे हमारे हेयर फॉलिकल में मेलेनिन का उत्पादन बढ़ेगा। और जब मेलेनिन का प्रोडक्शन बढ़ता है तो बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होते हैं, यानी कि प्री मैच्योर ग्रे हेयर की समस्या बिल्कुल समाप्त होने वाली है। जड़ें स्ट्रांग होंगी बालों की, बालों का टूटना रुकेगा, बालों में घनापन आएगा, बालों में कालापन आएगा। एक ऐसा हेयर ग्रोथ टॉनिक का वीडियो लेकर आई हूँ दोस्तों, जिसका इस्तेमाल सभी उम्र वाले कर सकते हैं। हमारे बालों के लिए, हमारे स्किन के लिए, हमारी सेहत के लिए इस संजीवनी जड़ी बूटी का इस्तेमाल कर रही हूँ। एलोवेरा, ग्वारपाठा, धृत कुमारी, कई नामों से इसे जाना जाता है और कई नामों से हम लोग इसका इस्तेमाल करते आ रहे हैं। बहुत सी आयुर्वेदिक दवाइयों को बनाने में भी एलोवेरा का इस्तेमाल किया जाता है। हमारे स्किन की सारी प्रॉब्लम को दूर करता है ये शुद्ध एलोवेरा जेल। हमारे स्कैल्प को हेल्दी बनाता है, बालों की ग्रोथ को फास्ट करता है ये जेल, जिसमें किसी तरह का कोई केमिकल, कोई प्रिजर्वेटिव नहीं है। हंड्रेड परसेंट शुद्ध एलोवेरा जेल। करिए तो इस्तेमाल, फिर देखिए इतना अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ढेर सारे विटामिन और ढेर सारे मिनरल होते हैं इस शुद्ध एलोवेरा जेल में, जिसमें कोई मिलावट नहीं, कोई कलर, खुशबू या किसी तरह का कोई केमिकल या प्रिजर्वेटिव नहीं है। बाज़ार वाले जेल का इस्तेमाल आपको यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं करना है। जितना हो सके अपने स्किन को, अपने बालों को केमिकल की चीज़ों से, प्रिजर्वेटिव की चीज़ों से बचा कर रखिए। इसीलिए आजकल बाल झड़ने की समस्या सबसे बड़ी समस्या बन चुकी है। नेचुरल चीज़ों का इस्तेमाल करें। आपने मेरी बेटी के बाल देखे ना कितने सुंदर हैं, क्यों? कितने बचपन से ही उसके बालों की मैं केयर करते आ रही हूँ, इसलिए बाल अच्छे हैं। अब मुझे मत बोलिएगा, मैं खुद साठ साल की हो गई हूँ, साठ साल में मैं चाहूँगी मेरे सारे बाल काले के काले रहें, तो ऐसा नहीं हो सकता। एजिंग की प्रोसेस को नहीं रोक सकते। आपकी उम्र कम है, आप पैंतीस, चालीस, पैंतालीस साल के हैं, आप आसानी से अपने बालों को मोटा कर सकते हैं, पतली चोटी को मोटा और लंबा कर सकते हैं।
एलोवेरा जो होता है दोस्तों, इसका इस्तेमाल दोनों तरह से करते हैं, इसके ऊपर के छिलके सहित भी या केवल जेल निकाल कर भी। बालों को एक सुंदर सा रंग दूँगी, एक कलर दूँगी दोस्तों, जो कि आप आज ब्यूटी पार्लर जाकर केमिकल वाला कलर कराते हैं। बीट रूट का इस्तेमाल करिए, चुकंदर का इस्तेमाल करें, खाने में भी करिए, बालों में लगाने में भी करिए। यानी कि बीट रूट का बालों पर एप्लीकेशन भी करें, बीट रूट का कंजप्शन भी करें। एक छोटा टुकड़ा चुकंदर का डेली खाएँ, हीमोग्लोबिन लेवल को बढ़ाता है, खून की कमी को दूर करता है, हमें एनीमिक होने से बचाता है। उसी तरह से हमारे बालों के लिए एक नेचुरल हेयर डाई के रूप में काम करता है चुकंदर बीट रूट। एक्स्ट्रा मॉइस्चराइजर के लिए हम यहाँ डालेंगे एक चम्मच नारियल का तेल। वैसे तो एलोवेरा में इतना विटामिन ई होता है, परंतु फिर भी आजकल लोग बालों में तेल नहीं लगाते। ये एक ऐसा कंप्लीट हेयर पैक है जो आपके बालों में ऑयलिंग भी कर देगा। नहीं लगाएँ तो ना लगाएँ तेल, क्योंकि यहाँ पर तेल आपके बालों की जड़ों को मिल जाएगा। एलोवेरा के जितने न्यूट्रिएंट्स हैं जड़ों को मिलेंगे। आयरन से भरपूर बीट रूट आपके स्कैल्प को हेल्दी बनाएगा, आपके बालों के लिए एक डाई का काम करेगा, मतलब कलर का काम करेगा, बिना केमिकल का डाई है। चलिए ब्लेंड कर लिया है, देखिए कमाल, कितना सुंदर मेरा ये हेयर पैक बना है, जिसका इस्तेमाल सभी उम्र वाले कर सकते हैं। एक कॉटन ले लीजिए, रुई का एक मोटा टुकड़ा ले लीजिए, उसे आप इसमें डिप करिए, अपने स्कैल्प पर स्क्वीज़ करते जाएं, या ऐसी कोई प्लास्टिक की पुरानी बॉटल है ना जिसमें अच्छा थोड़ा सा चौड़ा वाला होल हो, वो लीजिए, ताकि, क्योंकि ये थोड़ा गाढ़ा बना है, एकदम ये पतला नहीं बना है कि हम हेयर स्प्रे की बॉटल में डाल सके। अभी सारे एप्लीकेशन वीडियो के लास्ट में मिलने वाले हैं, इसलिए वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखें। बहुत सी इन्फॉर्मेशन लेकर आई हूँ। अगली चीज़ जो कि इस्तेमाल करूँगी, जो कि बालों के लिए बहुत ज़्यादा गुणकारी है, वो है फेनुग्रीक सीड। मेथी का पानी वीक में दो बार बालों पर लगाएँ। मेथी का हेयर ग्रोथ टॉनिक, देखिए बालों का टेक्सचर इंप्रूव होगा। चाहे कितने भी रूखे सूखे बेजान बाल हों, मेथी को मेरे बताए तरीके से लगा लें, बालों में जान आ जाएगी। मेथी को ब्लेंड कर लीजिए, ग्राइंड कर लीजिए दही डालकर। <clears throat> मैंने मेथी को रात भर पानी में भिगाया था। अगर मैं सूखा हुआ मेथी लेती, सूखे हुए दाने लेती ना, मैं इतना चिकना नहीं पीस पाती। रात भर भिगाइए। रात भर में फेनुग्रीक सीड अच्छी तरह से पानी में सोख हो जाएँगे। उसके बाद इसे ग्राइंड करिएगा दही डालकर, एक कटोरी दही डालकर। दही कम लगे तो थोड़ा ऊपर से आप मिला सकते हैं, आपको पीसने में आसानी होगी। बहुत पतला करेंगे ना तो लगाने में परेशानी होगी। देखिए मेरी बेटी इसी तरह से वीक में एक बार एलोवेरा का कोई ना कोई पैक अपने बालों पर ज़रूर लगाती है। कभी मेथी का पैक लगाइए, कभी एलोवेरा का। ये ना सोचें कि अरे रोज़ अलग अलग वीडियो आता है। दोस्तों, जो न्यूट्रिएंट्स पालक की सब्ज़ी में होते हैं, वो बैगन में नहीं होते, वो पत्ता गोभी में नहीं होते, वो मेथी में नहीं होते। हमारे शरीर को हर तरह के विटामिन्स, हर तरह के मिनरल्स की ज़रूरत होती है। उसी तरह से स्कैल्प को हेल्दी बनाने के लिए सभी तरह के पोषक तत्व बालों की जड़ों को चाहिए। हम बालों में तेल नहीं लगाते, इसीलिए तो हेयर फॉल बढ़ गया है। क्यों? ड्राइनेस के कारण। इसलिए आप सप्ताह में दो बार तेल ज़रूर लगाएँ। नहीं लगा पाते हैं तो मैं मेरे बताए हुए इस हेयर पैक में एक चम्मच अपने पसंद का तेल मिला लें। कोशिश करें ज़्यादा कलर वाला तेल, ज़्यादा तेज़ खुशबू वाले ऑयल का इस्तेमाल ना करें। इस पैक को पूरी रूट्स पर लगाइए, पूरे स्कैल्प पे लगाइए। देखिए मेरी बेटी बहुत अच्छे से इसे लगा रही है। सिर्फ केयर करने का नतीजा है कि बाल इतने खूबसूरत हैं। बाल ही तो हमारी सुंदरता में चार चाँद लगाते हैं, तो क्यों ना हम अपने बालों का ख्याल रखें अपनी सुंदरता को बनाए रखने के लिए। सभी उम्र वाले इस्तेमाल करें, ये ना सोचें हम पचास से ऊपर हैं हम इसका ज़रूर करिए। बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होंगे, बालों का गिरना, बालों का झड़ना रुकेगा। पहले बार के इस्तेमाल से फ़र्क महसूस करेंगे आप कि मेरा बालों का टूटना रुक गया है, काफ़ी हद तक धीरे धीरे ही रिजल्ट मिलेगा। देखिए इस तरह से पूरी स्कैल्प पे लगा लिया है। जब स्कैल्प पूरा लग गया, अब आप बालों की लंबाई पर लगाइए, बहुत अच्छी चमक आएगी, बाल सिल्की शाइनी होंगे। आपके कमज़ोर बालों को मजबूत बनाएगा एक ऐसा हेयर पैक है। मेरा परिवार मुझे कमेंट करके ज़रूर बताए इस वीडियो को दुनिया के किस शहर से देख रहे हैं। कमेंट में अपना नाम और शहर का नाम लिखें ताकि मैं जान सकूं ये वीडियो कहाँ से देखा जा रहा है। और कल जब मैं अगला वीडियो बनाऊं तो उस वीडियो में आपका नाम अनाउंस करूंगी, आपके शहर का नाम अनाउंस करके आपको thanks बोलूंगी। रेमेडी को ट्राई करें, वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक करें। Tips Theatre चैनल पर पहली बार आए हैं तो Tips Theatre चैनल को सब्सक्राइब करें।